नमस्कार, मैं प्रिया। आज है चौदह फरवरी। चले जानते हैं बिहार की पच्चीस बड़ी खबरों को। इंदिरा गांधी आयुर्विज्ञान संस्थान I G I M S Patna ने निकाली रिक्तियां। इंदिरा गांधी आयुर्विज्ञान संस्थान I G I M S Patna ने सीनियर रेजिडेंट ट्यूटर के कुल मिलाकर छियालीस पद पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास एम बी बी एस या एम डी या एम एस या एम डी एस के साथ डिग्री का होना अनिवार्य है। वॉक इन इंटरव्यू के लिए चौबीस और पच्चीस फरवरी दो हजार इक्कीस की तारीख तय की गई है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार आधिकारिक website W W W dot I G I M S dot O R G पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए वेबलिंक पर जाकर ले सकते हैं। नल जल योजना जलापूर्ति में आ रही किसी भी शिकायत के लिए डायल करें ये नंबर। बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की महत्वाकांक्षी नल जल योजना को युद्ध स्तर से चलाया जा रहा है, जिसके तहत हर घर नल का जल पहुंचाने के लक्ष्य से बिहार सरकार काम कर रही है। वहीं अब सरकार ने आम जनता को हो रही परेशानी का समाधान निकालने का निर्णय लिया है, जिसके तहत बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की महत्वाकांक्षी हर घर नल का जल योजना के तहत जलापूर्ति की समस्या अब एक कॉल पर दूर होगी। पाइप लीकेज, जलापूर्ति में बाधा, जल गुणवत्ता और निर्माणाधीन योजनाओं में कार्य गुणवत्ता की समस्या समाधान के लिए एक toll free number one eight zero zero one two three one one two one जारी किया गया है। इस पर उपभोक्ता अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। पटना में नब्बे हजार मतदाता करेंगे अड़तालीस PACS अध्यक्षों का चुनाव। पंद्रह फरवरी को बिहार की राजधानी पटना में अड़तालीस PACS अध्यक्षों का चुनाव होने वाला है, जिसके बाद लगभग नब्बे हजार मतदाता PACS अध्यक्षों के भाग्य का फैसला करेंगे। जिसके बाद पंद्रह फरवरी को मतदान की प्रक्रिया सुबह साढ़े छह बजे से शुरू होगी, जबकि उसी दिन मतगणना भी की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, यह मतदान बैलेट पेपर से होने वाला है। आपको यह भी बता दें कि पटना जिले में कुल पचहत्तर PACS अध्यक्षों का चुनाव होना था। इसमें बीस PACS अध्यक्ष का चुनाव निर्विरोध हो चुका है। तीन PACS में नामांकन नहीं होने के कारण ही चुनाव नहीं हो रहा है, जबकि तीन अन्य PACS चुनाव का नामांकन में कोरम पूरा नहीं होने के कारण ही चुनाव स्थगित कर दिया गया है। एक PACS में प्राधिकार ने चुनाव कराने पर रोक लगा दी है। शेखपुरा के गिरहिंडा पहाड़ पर आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। शेखपुरा के गिरहिंडा पहाड़ के रूप में प्रकृति का अमूल्य वरदान मिला है। इस पहाड़ की ऊंचाई लगभग पाँच सौ फीट है, जिसकी चोटी पर एक शिव मंदिर है, जिसे बाबा कामेश्वर नाथ के मंदिर के नाम से जाना जाता है। इसकी चोटी से नीचे देखने पर टेढ़ी मेढ़ी नदियों के उजले रेत, बगीचों एवं उपवनों की झुरमुटे तथा लहलहाते खेत अत्यंत ही मनोहर प्राकृतिक दृश्य उपस्थित करते हैं। जिला प्रशासन द्वारा इसे पर्यटक स्थल के रूप में विकसित करने हेतु इसके चोटी पर बाल उद्यान, कैंटीन, फव्वारा, हाई मास्ट लाइट तथा इसकी चोटी पर मोटर वाहन द्वारा पहुंचने हेतु बाईस सौ फीट लंबे पक्के सड़क का भी निर्माण करवाया गया है। मान्यता है कि गिरहिंडा पहाड़ का संबंध महाभारत काल से भी है।
Bihar सरकार में जनसंपर्क अधिकारी की निकाली गई वैकेंसी। बिहार लोक सेवा आयोग बी पी एस सी ने सहायक निदेशक सह जिला जनसंपर्क अधिकारी के पद पर इकतीस वैकेंसी निकाली है। इन पदों के लिए आवेदन की प्रक्रिया सोलह फरवरी दो हज़ार इक्कीस से शुरू होगी। इच्छुक उम्मीदवार W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot I N पर जाकर बारह मार्च दो हज़ार इक्कीस तक आवेदन कर सकते हैं। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन एवं मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से पत्रकारिता मास कम्युनिकेशन में डिग्री होना अनिवार्य है। कोरोना वैक्सीन लेने वाले ही अब कर सकेंगे ट्रेन से यात्रा। पूर्व मध्य रेलवे के हाजीपुर जोन ने हाल ही में कुंभ मेला के लिए धार्मिक नगरी हरिद्वार जाने की योजना बना रहे यात्रियों के लिए अहम जानकारी साझा की है, जिसके तहत यात्रियों की यात्रा करने के दौरान अपने पास कोरोना की नेगेटिव रिपोर्ट रखना अनिवार्य कर दिया गया है। इतना ही नहीं, पूर्व मध्य रेल की तरफ से यह भी जानकारी साझा की गई है कि हरिद्वार कुंभ मेला की शुरुआत सत्ताईस फरवरी से हो रही है। ऐसे में बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं का शामिल होना देखने को मिलने वाला है। हालांकि एहतियात के तौर पर यह कदम उठाया जाना अनिवार्य कर दिया गया है। ध्यान रहे, श्रद्धालुओं को कोविड उन्नीस टीकाकरण प्रमाण पत्र या फिर अधिकतम बहत्तर घंटे के अंदर जारी Covid nineteen R T P C R negative report दोनों में से कोई एक को साथ रखना अनिवार्य है। विष्णुपद मंदिर के विकास को लेकर जल्द ही बनाया जाएगा मास्टर प्लान। श्रद्धालुओं को हर संभव सुविधा मुहैया करवाने के लिए अब गया के विष्णुपद मंदिर के विकास को लेकर खास पहल किए जाने की तैयारी शुरू हो रही है। इस बाबत जिलाधिकारी सह अध्यक्ष विष्णुपद मंदिर समिति अभिषेक सिंह की अध्यक्षता में विष्णुपद मंदिर समिति की बैठक संवाद सदन समिति में आयोजित की गई है। इस बैठक का अहम उद्देश्य है कि विष्णुपद मंदिर की व्यवस्था को उच्च स्तरीय बनाने, मंदिर में श्रद्धालुओं के लिए उत्कृष्ट व्यवस्था और सुविधा उपलब्ध करना, मंदिर और मंदिर के आसपास की सफाई व्यवस्था को अधिक प्रभावी बनाने के लिए आयोजित करवाई गई थी। आपको बता दें कि गया का यह विष्णुपद मंदिर लगभग बारह एकड़ भूमि में फैला हुआ है। बीते दिन बिहार बोर्ड की इंटर परीक्षा खत्म होते ही बना अनोखा रिकॉर्ड। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की इंटर परीक्षा शनिवार तेरह फरवरी को समाप्त हो गई। यह परीक्षा पिछले एक फरवरी से चल रही थी। इसके साथ ही बिहार बोर्ड ने एक अनोखा कीर्तिमान अपने नाम दर्ज कर लिया है। इंटर परीक्षा सबसे पहले और सफलतापूर्वक लेने वाला देश का पहला बोर्ड बन गया है बिहार बोर्ड। आपको ज्ञात हो कि कोरोना के कारण इस सत्र में कक्षाएं लगभग नहीं के बराबर चली हैं। इसकी वजह से C B S E, I C S E, Jharkhand board सहित देश के प्रायः सभी परीक्षा बोर्ड इस बार परीक्षा देर से आयोजित करवाने की तैयारी में जुटे हैं। ऐसा इसलिए ताकि छात्र छात्राओं को परीक्षा की तैयारी के लिए पर्याप्त समय मिल सके। म्यूटेशन में पारदर्शिता लाएगा बिहार सरकार का नया ऐप। लंबे समय तक दाखिल खारिज के मामलों को अटकाने वाले अधिकारियों की रातों की नींद अब उड़ने वाली है। खबरों की माने तो अब ऐसे अधिकारियों का फंसना लगभग तय माना जा रहा है, क्योंकि अब ऐसे मामलों की मॉनिटरिंग खुद जिला पदाधिकारी करने वाले हैं, जिसके तहत अब किस अधिकारी के स्तर पर कितने मामले लंबित हैं, इन सभी मुद्दों की सारी जानकारी जिलाधिकारी को प्रत्येक सप्ताह दी जाएगी। इसकी पूरी व्यवस्था के लिए पॉइंट और डिले नोटिफिकेशन नाम से वेब एप्लीकेशन विभाग ने बनाया है। नए ऐप लागू होने से दाखिल खारिज की प्रक्रिया में पारदर्शिता आएगी और लाभुकों को पता करना आसान हो जाएगा कि आवेदन किस स्तर पर कितने दिनों से पेंडिंग है। कार्य पूर्ण करने की समय सीमा भी तय है।
Patna University campus में अब लगाया जाएगा वाईफाई। पटना यूनिवर्सिटी के कैंपस को अपग्रेड करने की तैयारी शुरू हो गई है, जिसके तहत अब पूरे यूनिवर्सिटी में छात्रों की सहूलियत को ध्यान में रखते हुए वाईफाई कनेक्शन से जोड़ा जाएगा, जिस पर सरकार के अनुमानित खर्चे के अनुसार आठ करोड़ का खर्च आएगा। इसको लेकर हाल ही में पटना विश्वविद्यालय के इंटरनल क्वालिटी असेसमेंट सेल की बैठक का आयोजन करवाया गया था। बैठक में साल दो हजार अठारह उन्नीस और उन्नीस बीस के लिए I Q A R की तैयारी और नैक सहित कई एजेंडों पर विचार विमर्श किया गया है, जिसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स और I T मंत्रालय के अनुमोदन के अनुसार जल्द ही आठ करोड़ रुपए की लागत से पटना विश्वविद्यालय कैंपस में वाईफाई नेटवर्क की स्थापना की जाएगी। राज्यपाल ने प्रियंका और जयराम विप्लव को किया सम्मानित। राजभवन में siwan की बेटी प्रियंका और munger के जयराम विप्लव को आमंत्रित कर विशेष रूप से सम्मानित किया गया। आपको बता दें, प्रधानमंत्री ने दोनों का जिक्र मन की बात कार्यक्रम में किया था, जिसके बाद प्रियंका और जयराम की चर्चा देश भर में शुरू हो गई थी। इन दोनों को बुद्ध प्रतिमा और madhubani पेंटिंग का अंगवस्त्र प्रदान करते हुए ही राज्यपाल ने सम्मानित किया है। आपको बता दें, siwan की प्रियंका पांडे ने अपने घर से करीब पंद्रह किलोमीटर दूर स्थित देश के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के पैतृक घर की यात्रा करने के बाद इसकी जानकारी प्रधानमंत्री को नमो ऐप पर दी थी। इसी तरह munger के जयराम विप्लव ने भी नमो ऐप के जरिए जिले के तारापुर में अंग्रेजों के हाथों शहीद हुए देशभक्तों के बारे में प्रधानमंत्री को बताया था। आयुर्वेद के चौदह विषयों में पी जी कराने वाला देश का पहला कॉलेज बना बिहार का यह कॉलेज। बिहार समय समय पर नए कीर्तिमान रचता रहता है। इसी क्रम में बिहार के नाम अब एक और नया कीर्तिमान दर्ज होने वाला है। बिहार की राजधानी पटना के आयुर्वेदिक कॉलेज ने इस लक्ष्य को हासिल करने की पहल की है, जिसके तहत पटना के राजकीय आयुर्वेदिक कॉलेज ने आयुर्वेदिक चिकित्सा में चौदह विषयों में पोस्ट ग्रेजुएट की पढ़ाई करवाई जा रही है। वर्तमान समय में आठ सब्जेक्ट में यहां पी जी की पढ़ाई करवाई जा रही है। खबरों की माने तो अगर इस राजकीय आयुर्वेदिक कॉलेज को अगर केंद्रीय आयुष मंत्रालय से मान्यता मिली तो यह देश का पहला ऐसा कॉलेज हो सकता है जहां यह पहल की शुरुआत की गई है। Patna Metro की कुछ अलग होगी रूपरेखा। Patna Metro का काम रफ्तार पकड़ चुका है। Patna Metro के दोनों कॉरिडोर के लिए लगातार निविदा निकालकर काम पूरा करने का प्रयास किया जा रहा है। हाल ही में नगर निकास और आवास विभाग के साथ विभिन्न विभागों की समन्वय बैठक हुई है। इसमें जीरो माइल से लेकर I S B T के पास बनने वाले मेट्रो के टर्मिनल तक जाने वाले मेट्रो के एलिवेटेड कॉरिडोर को लेकर विचार विमर्श किया जा रहा है। मेट्रो के डिजाइन को देखें तो मेट्रो जीरो माइल के ऊपर से गुजरेगा, जिसके बाद पटना गया ढोबी पर अंतर्राज्यीय बस टर्मिनल के लिए जीरो माइल से बस टर्मिनल तक छह लेन की सड़क बनाई जानी है। बिहार के किसानों को लोन देने में कई बैंकों के बहाने को लेकर रिपोर्ट भेजने की हुई तैयारी। कोरोना के माहौल में किसान और खेती को नुकसान ना पहुंचे, इसके लिए सरकार ने लोन देने की बात कही थी। हालांकि बैंकों की तरफ से इस पर पानी फेर दिया गया है। के सी सी सहित डेयरी, फिशरी और पोल्ट्री कृषि से जुड़े प्राथमिकता वाले क्षेत्रों को ऋण वितरित ही नहीं किया गया है। बैंक अधिकारियों ने कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह को बताया है कि कोरोना के कारण ऐसा हुआ है। बैंकों की कार्यप्रणाली पर सवाल खड़ा किया तो बैंकों ने कोरोना को जिम्मेदार ठहरा दिया। कृषि मंत्री ने इस पर नाराजगी जताई है और विभाग को विस्तृत रिपोर्ट बनाकर पी एम ओ को भेजने का आदेश दिया है। प्रदेश सरकार ने किसानों की आय दोगुनी करने के लिए वार्षिक साख योजना में कृषि निवेश पर सर्वाधिक जोर दिया है।
पटना में कृषि पदाधिकारी के ठिकाने पर निगरानी विभाग ने की छापेमारी। पटना सचिवालय के कृषि विभाग के पदाधिकारी गणेश कुमार राम के ठिकाने पर बीते दिन छापेमारी की गई। उनके पटना स्थित मजिस्ट्रेट कॉलोनी के आवास पर भी छापेमारी की गई। खबरों की माने तो आय से अधिक संपत्ति मामले में निगरानी विभाग ने यह छापेमारी की है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, गणेश राम भोजपुर जिले के राम शहर के रहने वाले हैं। फिलहाल पटना भूमि संरक्षण कृषि विभाग में निदेशक के पद पर कार्यरत है। तलाशी के दौरान अधिकारी के घर से बैंकों और पॉलिसी में निवेश जमीन के कागजात, जेवरात और पांच दशमलव एक शून्य लाख रुपए मिले हैं। बिहार के सात बड़े शहरों में बढ़ेगी सड़कों की संख्या। बिहार में सात बड़े शहरों में अगले बीस साल तक सड़कों की संख्या को बढ़ाने पर खास ध्यान दिया जाएगा। इतना ही नहीं, सड़कों के निर्माण को लेकर अगले छह महीने में मास्टर प्लान भी तैयार किए जाएंगे। खबरों की माने तो सड़क निर्माण के लक्ष्य को पूरा करने के क्रम में बिहिया, जगदीशपुर, पीरो, बिहटा, अमरपुर, अकबरनगर, घोंघा, पंजवारा, उदा किशनगंज, भटगांवा, आदरगंज, खैरा सड़कों का निर्माण कार्य मई महीने तक ही पूरा कर लिया जाएगा। पथ निर्माण विभाग की माने तो दीघा रोटरी का काम पंद्रह मार्च तक और दीघा ए एन सिन्हा संस्थान गंगा पाथवे जुलाई तक पूरा किए जाने का लक्ष्य रखा गया है। गया राजगीर बिहार शरीफ एन एच बयासी का काम हालांकि इस साल पूरा हो जाएगा। वहीं कच्ची दरगाह बिद्दुपुर पुल दो हजार बाईस तक बन जाएगा। साथ ही बख्तियारपुर ताजपुर सड़क का फिर से टेंडर जारी होगा। बिहार के अंचलाधिकारियों की जारी हुई रैंकिंग। जमीन संबंधी मामलों के निष्पादन को लेकर कई तरह के प्रयास किए जा रहे हैं। सरकार वर्तमान समय में इसी कोशिश में जुटी है कि जमीन संबंधी विवादों का जल्द से जल्द निपटारा करवाया जा सके। इसको लेकर राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने भी अब तक कई प्रयोग किए हैं। वहीं अब अधिकारियों के काम के आधार पर रैंकिंग तय की जा रही है। इतना ही नहीं, खराब काम करने वाले अधिकारियों को चेतावनी भी दी जा रही है, जिसके तहत विभाग ने ए डी एम और फिर डी सी एल आर के बाद अब अंचलाधिकारियों के जनवरी महीने में किए गए काम के आधार पर परफॉर्मेंस रिपोर्ट जारी की है। जनवरी महीने में एक बार फिर से madhubani का पंडौल अंचल बिहार में पहले पायदान पर रहा। निन्यानवे फीसदी परसेंटाइल के साथ पंडौल के अंचलाधिकारी नंबर एक पर कायम है। वहीं भागलपुर का इस्लामपुर अंचल दो नंबर, दरभंगा का अलीनगर तीसरे नंबर पर, कटिहार का बलरामपुर चौथे नंबर पर और गोपालगंज का थावे अंचल पांचवें पायदान पर है। अगले चौबीस घंटे में बिहार का मौसम दिखेगा शुष्क। बिहार में मौसम का मिजाज अब जल्द ही बदलने वाला है। हालांकि आने वाले कुछ दिनों तक मौसम शुष्क देखने को मिल सकता है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो आने वाले कुछ दिनों में मौसम शुष्क देखने को मिलेगा। इसके साथ ही एक दो दिनों में हल्के कोहरे के आसार भी बिहार में बनते दिखाई दे रहे हैं। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो बांग्लादेश पर बना पश्चिमी विक्षोभ कमजोर हो गया है। जम्मू कश्मीर और उसके आसपास एक चक्रवाती परिसंचरण के रूप में देखा जा रहा है, जो समुद्र तल से तीन दशमलव दो किलोमीटर ऊपर है। हालांकि इसका बिहार पर कुछ खास असर देखने को नहीं मिलने वाला है। हालांकि रात के तापमान में फिलहाल किसी भी तरह के बदलाव के नहीं होने की बात भी कही गई है। कुछ हिस्सों में आंशिक बादल छाने के भी आसार जताए गए हैं। बिहार में कई दरोगा समेत ए एस आई का हुआ तबादला। बिहार सरकार ने बीते दिन बड़ा तबादला किया है, जिसके तहत बड़े पैमाने पर दरोगा और जमादार का तबादला किया गया है, जिसके तहत पुलिस उप महानिरीक्षक ने इन पुलिस अधिकारियों का तबादला किया है। पुलिस मुख्यालय की तरफ से आदेश जारी कर दिया गया है। पुलिस मुख्यालय की तरफ से जारी आदेश के मुताबिक दो सौ अस्सी दरोगा और बावन ए एस आई का तबादला किया गया है। इस सूची में अड़सठ प्रारक्ष अवर निरीक्षक भी शामिल है, जिसकी पूरी सूची जारी कर दी गई है।
भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। पंजाब के गुरदासपुर जिले के कालानौर में पंद्रह सौ छप्पन में तेरह वर्ष उम्र में अकबर का राजाभिषेक आज ही के दिन हुआ था। शाहजहां सोलह सौ अट्ठाईस में आगरा की गद्दी पर आज ही के दिन बैठे थे। भारत के पहले होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज की स्थापना अठारह सौ इक्यासी में कोलकाता में आज ही के दिन हुई थी। भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी कपिल देव ने उन्नीस सौ तिरानवे में चार सौ विकेट और पांच हजार रनों का रिकॉर्ड आज ही के दिन बनाया था। चौदह फरवरी दो हजार आठ में ही सिद्धार्थ सिन्हा की लघु भोजपुरी फिल्म उधेड़ बुन को पुरस्कृत किया गया था। सानिया मिर्जा ने दो हज़ार नौ में पटाया ओपन टेनिस के फाइनल में प्रवेश आज के दिन किया था। चौदह फरवरी को प्रेम का प्रतीक भी माना गया है, इसलिए इसे वैलेंटाइन डे के तौर पर भी मनाया जाता है। खूबसूरत अभिनेत्री मधुबाला का जन्म भी उन्नीस सौ तैंतीस में आज के दिन हुआ था। तेजस्वी ने बिहार में कोरोना जांच को लेकर शुरू हुई जांच को बताया दिखावा। बिहार में कोरोना जांच को लेकर बड़ी जानकारी सामने आई थी, जिसके बाद जांच में फर्जीवाड़े की खबर लगातार सामने आ रही थी। वहीं इस मुद्दे पर विपक्ष ने भी अब बोलना शुरू कर दिया है, जिसके बाद हरकत में आई सरकार ने तुरंत इस पर एक्शन लेने का ऐलान कर दिया है। हालांकि विपक्ष की बयानबाजी इस मुद्दे पर भी अब आनी शुरू हो गई है, जिसके तहत नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने हाल ही में शुरू हुए जांच को दिखावा बताया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि अरबों का कोरोना घोटाला सामने आने के बाद नीतीश की दिखावटी तौर पर जैसा कि पूर्व के इकसठ घोटालों में करते आए हैं, छोटे स्तर के कर्मचारियों को बर्खास्त करने का नाटक रच धन उगाही कर जदयू को चुनावी चंदा देने वाले उच्च अधिकारियों को बचाएंगे। यही नीतीश कुमार की स्थापित नीति, नियत और नियम है। खेसारी लाल यादव के कार्यक्रम में चली। बीते दिन भोजपुरी स्टार खेसारी लाल यादव के कार्यक्रम में काफी बवाल देखने को मिला। मिली जानकारी के अनुसार छत्तीसगढ़ के मैनपाट महोत्सव में यह बड़ी घटना हुई है। छत्तीसगढ़ में इन दिनों तीन दिवसीय मैनपाट महोत्सव का आयोजन करवाया जा रहा है। इसी कार्यक्रम में जब भोजपुरी के मशहूर गायक खेसारी लाल यादव स्टेज पर गाना गाने पहुंचे तो वहां मौजूदा भीड़ अनियंत्रित हो गई, जिसके बाद मंच पर ही भगदड़ की स्थिति देखने को मिली। इतना ही नहीं, देखते देखते भीड़ और भी ज्यादा उग्र हो गई थी। स्थानीय लोगों की माने तो खेसारी लाल यादव के फैंस इतने ज्यादा बेताब हो गए कि वहां हंगामा शुरू करते देखे गए थे। माहौल इतना अनियंत्रित हो गया कि पुलिस को मजबूरन लाठी चार्ज भी करना पड़ा। तेज प्रताप यादव ने जगदानंद सिंह पे लगाए गंभीर आरोप। बिहार के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री और लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव ने बीते दिन आवेश में आकर पार्टी दफ्तर में ही जगदानंद सिंह पर बड़े आरोप लगाए हैं। खबरों की माने तो तेज प्रताप यादव इस बात से नाराज थे कि जगदा बाबू उन्हें बाहर क्यों नहीं रिसीव करने आए। इस पर ही उन्होंने कहा कि जगदानंद सिंह जैसे लोगों के कारण ही लालू प्रसाद यादव बीमार है। तेज प्रताप यादव इतने पर ही नहीं रुके, उन्होंने आगे कहा कि पार्टी बर्बाद करने के पीछे भी जगदानंद सिंह जैसे ही लोगों का हाथ है। दरअसल तेज प्रताप यादव अपने समर्थकों के साथ राजद के प्रदेश कार्यालय में पहुंचे थे। मीडिया को खबर दे दी गई थी कि तेज प्रताप यादव पार्टी कार्यालय पहुंचने वाले हैं, लिहाजा मीडिया पहले से ही मौजूद थी। जिसके बाद तेज प्रताप यादव ने न आओ देखा न ताओ सीधा बोलना शुरू कर दिया। बिहार, झारखंड, यू पी समेत कई राज्यों में अब ड्राइविंग लाइसेंस बनाना हुआ आसान। बिहार समेत कई राज्यों में ड्राइविंग लाइसेंस का काम तेज रफ्तार पकड़ने लगा है। नए मोटर वाहन अधिनियम लागू होने के बाद अब वैसे चालकों के ऊपर मोटा जुर्माना लगाया जा रहा है जिनके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है या फिर उसमें कोई कमी है। यही कारण है कि कई राज्यों में आम लोगों को राहत देने के लिए लाइसेंस बनवाने का काम आसान कर दिया गया है, जिसके बाद अब घर बैठे बैठे लोग अपने ड्राइविंग लाइसेंस अप्लाई कर सकते हैं। इतना ही नहीं, पुराना ड्राइविंग लाइसेंस भी रिन्यू किया जा सकता है। ऑनलाइन तरीके से अप्लाई करने के लिए आवेदक को राज्य परिवहन विभाग या केंद्रीय परिवहन मंत्रालय के वेबसाइट पर जाना होगा। Bodh Gaya में खुल गया श्रीलंका का बौद्ध मठ। श्रद्धालुओं की श्रद्धा को ध्यान में रखते हुए Bodh Gaya में बीते दिन से श्रीलंका का बौद्ध मठ खोल दिया गया है, जिसके बाद मठ के खुलते ही विश्व शांति के लिए भिक्षुओं ने प्रार्थना भी की। महाबोधि सोसाइटी ऑफ इंडिया स्थित जय श्री महाबोधि विहार के दरवाजे को आम श्रद्धालुओं के लिए खोलने का निर्णय लिया गया था। खबरों की माने तो फिलहाल इसके लिए सुबह साढ़े छह बजे से बारह बजे तक और दोपहर बाद तीन बजे से शाम सात बजे तक मंदिर का गेट खोला जाएगा। मंदिर में प्रवेश करने वाले श्रद्धालु मास्क लगाकर ही अंदर प्रवेश कर सकेंगे। इसके साथ ही बीते दिन से खुले इस मंदिर में श्रद्धालुओं ने कोरोना से जल्द से जल्द मुक्ति दिलाने की प्रार्थना भी की है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है अब्दुल खलीक, शिवम बाबू मौर्य, मृत्युंजय कुमार, राधा श्याम, असलम राज, अजीमा फिरदौस, मनीष मोहरा, शिवानी, प्रमोद सिंह, आर के यादव, रविंद्र पासवान, नीतीश कुमार, अभिषेक चौरसिया, प्रिया झा। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार बिहार सरकार की तरफ से नल जल योजना की शिकायतों का समाधान करने के लिए जारी किया गया नंबर लोगों के लिए मददगार साबित होगा या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।